Hello everyone. Today, uh, today's topic is uh, inference in Nyaya philosophy, epistemology of Nyaya philosophy, uh, the means of knowledge that is inference. तो लास्ट वीडियो में हमने परसेप्शन के बारे में पढ़ लिया था और आज हम देखेंगे कि उसका जो दूसरा मीन्स ऑफ नॉलेज है न्याय फिलोसफी में वो क्या है। सो, अनुमान, जिसको आ, हिंदी में अनुमान कहा गया है आ, और इंग्लिश में inference. So the word anumana is the conjoint of two terms anu and मान। तो अनुमान शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, अनु और मान। The word anu stand for after and मान मीन्स cognition. मतलब अनु का अर्थ होता है बाद में और मान का अर्थ होता है ज्ञान। cognition का मतलब होता है ज्ञान। सो, uh, uh, अनुमान का अगर हम मिला जुला कर अर्थ देखें तो वो क्या होगा, after cognition. ठीक है, सो अनुमान का अर्थ होगा कि वह ज्ञान जो किसी ज्ञान के बाद आता है basically. So literally speaking, anumana is such knowledge which come which follows from other knowledge. अनुमान एक ऐसा ज्ञान है जो एक ज्ञान के बाद आता है। अब क्वेश्चन ये है कि वो एक वो कौन सा ज्ञान है जिसके बाद inference होता है। So that knowledge is the perception on the basis of which the inference is obtained. Inference uh, is depend depend on the uh, perception for its origin, और inference is dependent. कौन सी uh, आधार वाक्य, अगर हम देखें कि आधार क्या है, वो है प्रत्यक्ष। ठीक है, क्योंकि प्रत्यक्ष के बाद ही अनुमान होता है। ये प्रत्यक्ष की वीडियो में भी मैंने समझाया था, क्योंकि प्रत्यक्ष एक ऐसा नॉलेज है जहाँ हम सेंसेस के थ्रू नॉलेज गेन करते हैं। अब ऐसा क्या है, ऐसी कई नॉलेज होती हैं जहाँ हमारी सेंसेस नहीं पहुँच पाती, तो फिर हमें उस कॉन्टेक्स्ट में नॉलेज कैसे होगा, तो उसके लिए हमें inference का सहारा लेना पड़ता है। For example, seeing the smoke on the mountain, it is inference that there is a fire. तो ये पता किया जाता है कि पहाड़ पर अगर धुआं दिख रहा है, ठीक है, या किसी प्लेस पे धुआं दिख रहा है, तो ये अनुमान किया जाता है, inference किया जाता है कि वहाँ पर आग होगी।
इसलिए जो गौतम मुनि थे, जो न्याय दर्शन के फाउंडर थे, उन्होंने अनुमान को किस तरह से एलेबोरेट किया था या डिस्क्राइब किया था, वो है तत्वपूर्वकम प्रत्यक्ष मूलक, यानी प्रत्यक्ष के आधार पर जो ज्ञान होता है उसे अनुमान कहते हैं। ठीक है, ये मैं यहाँ पे लिखती हूँ कि उन्होंने क्या कहा था, तत्वपूर्वकम प्रत्यक्ष मूलक। अनुमान वह ज्ञान है, इसका मतलब है अनुमान वह ज्ञान है जिसमें प्रत्यक्ष के आधार पर ज्ञान की प्राप्ति होती है। Uh, inference is that knowledge in which one goes from direct to indirect. This is important क्योंकि डायरेक्ट क्या है, वो तो परसेप्शन है जो हमें डायरेक्ट रिसीव होता है अपनी सेंसेस के थ्रू, जैसे डायरेक्टली किसी ऑब्जेक्ट को देखना, किसी ऑब्जेक्ट को स्मेल करना, है ना, ये डायरेक्ट परसेप्शन है। लेकिन Inference जो है वो डायरेक्ट नहीं है क्योंकि हमें वहाँ आग दिख नहीं रही है, हम सिर्फ आग के होने को अनुमान लगा रहे हैं, Inference कर रहे हैं। सो इंपॉर्टेंस ऑफ Inference यही है कि perception is limited to the present because perception is done through the sense, क्योंकि हमारी जो सेंसेस है वो एक लिमिट तक ही देख सकती हैं, वो आ, आ, उस सीमा से बाहर नहीं जा सकती। आप अपनी आँख से एक सीमा तक ही देख सकते हैं, अपनी नाक से एक सीमा तक ही सूंघ सकते हैं। So so that's why the senses of human being are limited and we receive uh, knowledge in a limited sense. So the knowledge of the thing which is beyond the reach of the senses is not obtained from the perception. जो जो ज्ञान आपकी इंद्रियों तक नहीं पहुंच रहा उसकी उसकी नॉलेज कैसे होगी? But the knowledge of the past and the future can be obtained through inference. हम उस ज्ञान को अनुमान के द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। Objects are not intervened, uh, interviewed in inference, as a result of which inference of uh, knowledge is called mediate knowledge. Mediate knowledge का मतलब होता है uh, परोक्ष ज्ञान, इसको हिंदी में बोलते हैं परोक्ष ज्ञान। Actually there is a little uh, uh, difference between perception and uh, inference.
Perception is called immediate knowledge, अपरोक्ष ज्ञान उसे बोला जाता है, क्योंकि उसमें uh, जो थिंग्स हैं, जो ऑब्जेक्ट हैं, उनका साक्षात्कार होता है, उनको हम देखते हैं, ठीक है, डायरेक्ट देखते हैं। यही कारण है कि उसे अपरोक्ष ज्ञान कहा जाता है, इमीडिएट नॉलेज। लेकिन अनुमान में विषयों का साक्षात्कार नहीं होता, हम उन्हें नहीं देखते, इसलिए उन्हें परोक्ष यानी मीडिएट नॉलेज कहा जाता है। The classical example of inference that there is a fire on the mountain because there is a smoke, where there is a smoke there is fire. ये कहा गया है कि पहाड़ पर आग है क्योंकि वहाँ धुआं है, जहाँ जहाँ धुआं है वहाँ वहाँ आग है। सिंपल सेंटेंस में कहा जाता है कि जहाँ जहाँ धुआं है वहाँ वहाँ आग है। ये अनुमान का एक बहुत ही पुराना, या आपको जो IndianPhilosophy की ऑलमोस्ट हर बुक में आपको ये एग्जाम्पल मिलेगा। और जहाँ जहाँ धुआं है वहाँ वहाँ आग है। एक सिंपल सा एग्जाम्पल एक लाइन में मिलता है, जहाँ जहाँ धुआं है वहाँ वहाँ आग है, ये मिलता है। Where there is smoke there is fire. Now three components of inference. अनुमान के कॉन्टेक्स्ट में हम तीन uh, पक्षों की बात करते हैं और वो क्या है, वो तीन बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तीन वाक्य आप कह सकते हैं। So there are three components of the inference, minor term, major term and middle term, या इसको तीन अवयव कह सकते हैं। So middle term makes a link between minor term and major term. आपको याद होगा ये जब मैं लॉजिक पढ़ा रही थी, लॉजिक में मैंने टर्म्स डिफाइन करी थी, उसमें भी ये तीन थी, middle term, minor term और major term, और मैंने बहुत अच्छे से वहाँ पे एलेबोरेट किया था तो कि क्या है। अगर आपने वो वीडियो देखी होगी तो आप यहाँ पर उसको रिलेट कर पाएंगे। So minor, uh, major, minor and middle terms are used interchangeably as uh, Sadhya, Paksa and Hetu in Nyāya Philosophy. ये शब्द आप सुनेंगे, साध्य, पक्ष और हेतु, इन तीन अवयवों को जानना ज़रूरी है अनुमान के कॉन्टेक्स्ट में। अब ये क्या है? फर्स्ट इज पक्ष। The Paksa is the subject where we establish something, जहाँ पर हम कुछ प्रूफ करना चाहते हैं उसे पक्ष कहते हैं। पक्ष अनुमान का वह अवयव है जिसके संबंध में अनुमान किया जाता है। So Paksa is the component of the inference in relation to which inference is made.
फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि जो हमने एग्जाम्पल पीछे दिया उसमें द माउंटेन इज द पक्ष, क्योंकि माउंटेन में हम कुछ प्रूफ करना चाहते हैं, हम कुछ सिद्ध करना चाहते हैं, because there has been an inferencing regarding the mountain, कि माउंटेन में कि फायर कहाँ है, माउंटेन में है, इसलिए माउंटेन पक्ष है। देन Sadhya, एंड हाँ, one important point is Paksa is to be perceived but not inferred, क्योंकि माउंटेन हम देख रहे हैं, माउंटेन को परसीव किया जा रहा है। Then second is Sadhya. The Sadhya is the object of inference, it is not perceived. जिसका हम अनुमान लगा रहे हैं उसको साध्य कहा जाता है। तो whatever is proved in the relation to the Paksa is called Sadhya. तो हम uh, अगर एग्जाम्पल में देखें तो हम माउंटेन में क्या इन्फर uh, कर रहे हैं, हम फायर को इन्फर कर रहे हैं। So fire is a Sadhya because the existence of fire on the mountain has been proved. तो इस तरह से आग साध्य है क्योंकि पहाड़ पर आग का होना ही सिद्ध किया जा रहा है। Third one is Hetu. By which it is said to be the Sadhya in the Paksa, it is called Hetu. तो आप देख सकते हैं कि पक्ष में साध्य को प्रूफ करने के लिए जो कारण होता है या जो लिंक होता है दोनों के बीच उसे हेतु कहते हैं। तो यहाँ पे जो दोनों को जोड़ रहा है वो क्या है, smoke. Smoke is Hetu because seeing the smoke it is inference that there is a fire on the mountain. And there are many name for Hetu, लिंग, मार्क, साइन, ये सब उसको, इसके बहुत सारे नाम हैं। तो इस तरह से ये तीन अवयव हैं जो अनुमान को समझने के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। और एक बहुत इम्पॉर्टेंट रिलेशन है जिसके बिना इन्फ्रेंस को समझाया नहीं जा सकता, दैट इज व्याप्ति, परवेशन और कॉन्कोमिनेंस। व्याप्ति संबंध। अब व्याप्ति संबंध क्या है? The basis of the inference is Vyapti. Vyapti relation must subsist between Hetu and Sadhya. तो अभी हेतु और साध्य आप समझ चुके हैं, वो मैं समझा चुकी हूँ। तो उनके बीच का जो एक अनिवार्य संबंध है उसे व्याप्ति कहते हैं। Vyapti is defined as invariable, unconditional and universal relation between middle term and major term of the inferential argument. अभी आप एग्जाम्पल देखेंगे तो आपको ये क्लियर हो जाएगा कि कैसे हम एक रिलेशन की बात कर रहे हैं।
Vyapti is a special kind of relationship between it never breaks. ये कभी नहीं टूटती, इसलिए ये एक विशेष संबंध है। ऐसा नहीं है कि अभी है और थोड़ी देर में ख़त्म हो जाएगी, तो इसलिए ये एक स्पेशल रिलेशनशिप है। Thus it is called necessary relationship. Vyapti refers to the relationship between two object, और ये हमेशा दो ऑब्जेक्ट्स के बीच होती है। In this one is called vyapak and other is called vyapya. व्यापक और दूसरे को हम बोलते हैं व्याप्य। ठीक है, ये क्या है व्यापक और व्याप्य? एक्चुअली व्यापक को साध्य कहा गया है, जो अभी हमने पढ़ा, वो जो व्यापक है वो साध्य है। ठीक है, और जो व्याप्य है वो हेतु है। ठीक है, तो हेतु और जैसा कि हम पहले भी कह चुके हैं कि हेतु और साध्य के बीच में जो संबंध है उसे व्याप्ति कहते हैं, या हम ये कहें कि व्यापक और व्याप्य के बीच में जो संबंध है उसे व्याप्ति कहते हैं। और इन दोनों का समझना बहुत ज़रूरी है कि ये व्याप्य और व्यापक क्या है, क्योंकि इन दोनों का अनिवार्य संबंध ही व्याप्ति कहा जाता है। For example, there is an essential relationship between fire and smoke. तो स्मोक क्या था? हेतु था, और फायर क्या था? साध्य था। यानी ये हो गया व्यापक और ये हो गया व्याप्य। ठीक है, तो आप इस तरह से देख सकते हैं टर्म्स ये कुछ एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। इन दोनों के बीच, क्योंकि जहां हमने क्या कहा कि जहां जहां धुआं है वहां वहां आग है, तो धुएं और आग के बीच एक अनिवार्य संबंध है, इसे हम अलग नहीं कर सकते कि जहां एक होता है वहीं दूसरा होता है। जहां तक व्यापक और व्याप्य के विस्तार का सवाल है, तो जहां जहां धुआं वहां वहां आग। On investigation, we find that it is not necessary to know the smoke from fire. Fire is found in many places even without smoke. एक चीज़ यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट है जो ध्यान देने वाली बात है कि ये जो संबंध है ये किसके बीच है? ये ये जो एग्जाम्पल है ये ये है कि जहाँ जहाँ धुआं है वहाँ वहाँ आग है, लेकिन हम इसको ऐसे नहीं कह सकते जहाँ जहाँ आग है वहाँ वहाँ धुआं है, क्योंकि काफ़ी बार हमें आग बिना धुएँ के भी दिखाई देती है। But through smoke we get the sense of fire, लेकिन धुएँ से हम आग का अनुमान ज़रूर लगाते हैं। There is no place where there is smoke but no fire, ऐसा कोई प्लेस नहीं है, क्योंकि ये क्लासिकल एग्जाम्पल है तो ये आ, बहुत पहले के टाइम से चला आ रहा है। तो कई लोग, कई स्टूडेंट कहते हैं कि मैम नहीं, ऐसी कई चीज़ें हैं कि जहाँ <coughs> आग है धुआँ नहीं है, या धुआँ है आग नहीं है, तो ऐसा बहुत कुछ होता है। बट यहाँ पर ये क्लियर है कि देखिए पहले के लोग क्या करते थे, लकड़ी जलाते थे या चूल्हे पे खाना बनाते थे, इसलिए किचन, रसोई घर का एग्जाम्पल दिया गया है। अब आज के टाइम पे गैस है, इंडक्शन है, बहुत सारे नई टेक्निक आ गई हैं। तो इसलिए मैंने बोला कि ये जो धुएँ वाला एग्जाम्पल है ये क्लासिकल है कि जहाँ भी धुआँ दिखेगा वहाँ, और धुआँ और धुंध में अंतर है। कई बच्चे इसमें कंफ्यूजन क्रिएट कर लेते हैं कि मैम नहीं, सर्दियों में तो धुआँ धुआँ रहता है, सुबह वहाँ आग थोड़े ना होती है। ऐसा नहीं है, वो fog is something different thing कि जो धुंध है, कोहरा है, वो एक अलग चीज़ है, लेकिन जो धुआँ है, धुआँ जो आग जलने से ही निकलता है, हम उसकी बात कर रहे हैं। तो जहाँ भी धुआँ है वहाँ आग का होना निश्चित है। So we can say that wherever there is a smoke there is a fire. Now the types of vyapti. कई लोग इसको डिफाइन करते हैं, आपको ज़्यादातर ये कंटेंट नहीं मिलेगा, बहुत इलेबोरेशन नहीं मिलेगा इसका। समव्याप्ति और विषम व्याप्ति। विषम व्याप्ति को कभी-कभी असम व्याप्ति भी कहते हैं। जो मल्टीपल क्वेश्चन आते हैं जैसे यूजीसी नेट के एग्ज़ाम में या एंट्रेंस में, ठीक है, या कई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में अगर IndianPhilosophy से रिलेटेड ये क्वेश्चंस हमेशा आते हैं, व्याप्ति के दो प्रकार, और बच्चे कंफ्यूज भी हो जाते हैं क्योंकि उसमें विषम व्याप्ति और समव्याप्ति एक साथ दिया रहता है, लोगों को लगता है कि ये दो अलग प्रकार हैं, तो ऐसा नहीं है, ये एक ही प्रकार का नाम है विषम व्याप्ति और असम व्याप्ति। सो अव्याप्ति between terms of unequal extension such as smoke and fire, man and mortal is called विषम व्याप्ति।
And as uh, distinguished from this, a vyapti between two terms of equal extension is called samvyapti. तो uh, uh, ये बताया गया है कि जैसे धुआं और आग, मनुष्य और मरणशीलता जैसे न्यूनाधिक विस्तार वाले पदों के बीच जो व्याप्ति होती है वो असमव्याप्ति या विषमव्याप्ति कहलाती है। इससे भिन्न जो समान विस्तार वाले पद होते हैं उनके बीच जो व्याप्ति होती है वो समव्याप्ति कहलाती है। अब है पंचावयव। ये ये भी अनुमान के परिप्रेक्ष्य में in the context of inference the five member syllogism is very very important और इसको समझना बहुत ज़रूरी है कि ये क्या है। तो फर्स्ट इज प्रतिज्ञा। प्रतिज्ञा प्रतिज्ञा क्या है? अनुमान। पहले तो मैं बता दूं कि ये फाइव मेंबर्स सिलोजिज्म है क्या एक्चुअली। जनरली क्या होता है, कभी कभी हम दूसरों के लिए ना Inference करते हैं उनको नॉलेज देने के लिए, और ऐसी कंडीशन में हम अपनी नॉलेज को कैसे अच्छी तरीके से दूसरों को दे पाएँ, इस कॉन्टेक्स्ट में दूसरों के लिए जो Inference किया जाता है उसके फाइव पार्ट या फाइव अवयव, अवयव बेसिकली कंपोनेंट होते हैं, वो बताए गए हैं। इसलिए क्योंकि ये पांच हैं इसलिए इसको पंचावयव कहते हैं, फाइव मेंबर्स सिलोजिज्म। और अब हम इन्हें एक एक करके देखते हैं। तो फर्स्ट इज प्रतिज्ञा। So the sentence which we want to prove by the inference is called pratigya, कि वह वाक्य जिसे हम सिद्ध करना चाहते हैं। The enunciation of the proposition to be proved. मान लीजिए let's see we want to prove a fire on a mountain. तो जैसे कि अभी हम एग्जाम्पल में कर रहे थे कि हमें माउंटेन में फायर को प्रूव करना है। सो हम क्या कहेंगे, there is fire on the mountain, क्योंकि ये हमारा क्या है, सिद्ध वाक्य है। इसे हमें प्रूव करना है कि पहाड़ पर आग आग है, ये प्रतिज्ञा है, ठीक है। सेकंड हेतु। हेतु मीन्स हेतु the argument which is given to fulfill one's pratigya or statement of proposition is called hetu. तो हेतु का स्थान दूसरा है और प्रतिज्ञा को सिद्ध करने के लिए जो आर्ग्यूमेंट दिया जाता है उसे हेतु कहते हैं। तो अगर हमें माउंटेन पे फायर को प्रूव करना है तो हम आर्ग्यूमेंट क्या देते हैं, because there is smoke on the hill और माउंटेन, हम ये देते हैं। ये हमारा क्या है, आर्ग्यूमेंट है, हेतु है कि क्योंकि पहाड़ पर आग सॉरी धुआं है ये हमने रीजन दे दिया, ये हमने एक आर्ग्यूमेंट दे दिया अपनी प्रपोजिशन को सिद्ध करने के लिए, प्रूफ करने के लिए। नाउ उदाहरण, example, it gives the universal concomitance together with an example. अब हम उदाहरण देते हैं अपनी बात को प्रूफ करने के लिए। हमने एक आर्ग्यूमेंट दे दिया, लॉजिक दे दिया, अब हम उसका एग्जाम्पल देते हैं। Where there is smoke there is fire like a kitchen, जैसे कि रसोई घर में होता है, जहाँ जहाँ धुआं है वहाँ वहाँ आग है। ये क्या हो गया? उदाहरण सहित व्याप्ति वाक्य, क्योंकि हमने इसमें व्याप्ति रिलेशन को भी डिफाइन किया है कि जहां जहां धुआं है वहां वहां आग है, है ना। ये व्याप्य हो गया, ये व्यापक हो गया, ठीक है, जो मैंने अभी आपको पहले समझाया था। तो ये हमने उदाहरण दे दिया। नेक्स्ट is उपनय, एप्लीकेशन, ठीक है, या reconfirmation. It is application of the universal concomitance to the present case. For example, this hill और माउंटेन इज लाइकवाइज स्मोकी। तो हमने जब उदाहरण दे दिया तो हम अपनी बात को रखते हैं कि, कि जहां जहां धुआं है वहां वहां आग है, जैसे कि इस पहाड़ पर भी धुआं है। तो इसके बाद हम क्या कहेंगे? इसके बाद हम कंक्लूजन देंगे, निगमन जिसको बोलते हैं, निगमन। और हम कंक्लूजन क्या देंगे? It is conclusion drawn from the preceding proposition, thus there is fire on the hill. ये हमने कंक्लूड कर दिया कि हाँ, कि पहाड़ में आग है। तो आप देखो कि जहां से हमने शुरू किया था, प्रतिज्ञा हमारी यही थी ना कि there is fire on the mountain और द हिल, ठीक है, और वही हम कंक्लूजन में प्रूव करते हैं। तो हमारा जो फर्स्ट स्टेटमेंट होता है, फर्स्ट और जो लास्ट होता है, वो दोनों एक जैसे होते हैं। पहली बार को हम प्रूफ करने के लिए शुरू करते हैं और लास्ट में हम उसे प्रूफ कर देते हैं, जैसा कि मैथ की थ्योरी में भी होता है, जो हमें प्रूफ करना होता है उसे हम लिखते हैं सबसे पहले नंबर पे और एंड में कंक्लूजन में लिखते हैं प्रूव्ड, कि वो प्रूव्ड हो गया। ऐसा ही ये है। तो आप यहाँ पे फाइव मेंबर सिलोजिज्म क्या हो गया? प्रतिज्ञा, हेतु, उदाहरण, उपनय, निगमन, ये पांच हैं और ये पांचों बहुत इंपॉर्टेंट हैं। सो प्रतिज्ञा अगर मैं शॉर्ट में बताऊं तो प्रतिज्ञा यानी पहाड़ पर आग है, हेतु क्योंकि पहाड़ में धुआं है, उदाहरण जहां जहां धुआं होता है वहां वहां आग होती है, जैसे रसोई घर, और उपनय पहाड़ पर भी धुआं है, और निष्कर्ष इसलिए पहाड़ पर आग है। तो इस तरह से हम किसी दूसरे को अनुमान के द्वारा ज्ञान देते हैं।
Now the type of inference, अनुमान के प्रकार। अब अनुमान को ना अलग-अलग दृष्टियों से देखा गया है, इसलिए इसके कई प्रकार आपको जानने को मिलेंगे। और जैसा कि मैंने बताया कि मल्टीपल, अ, क्वेश्चन, अ, मल्टीपल चॉइस के जब आते हैं क्वेश्चन तो ये बहुत कंफ्यूजनिंग हो जाता है, क्योंकि एक अलग दृष्टि से अलग प्रकार है, एक अलग दृष्टि से कुछ अलग प्रकार है। तो बच्चे अगर ये नहीं याद करेंगे कि किस दृष्टि से है तो उन्हें सही प्रकार का मतलब नहीं पता चलेगा। तो पहला है, अ, from the point of view of purpose, यानी प्रयोजन। ठीक है, प्रयोजन की दृष्टि से अनुमान के, अ, प्रकार। प्रयोजन की दृष्टि से दो अनुमान के प्रकार हैं। पहला है स्वार्थानुमान, दूसरा परार्थानुमान। स्वार्थानुमान यानी इन्फ्रेंस फॉर वन सेल्फ, यानी खुद के लिए, और परार्थानुमान यानी इन्फ्रेंस फॉर अदर्स, यानी दूसरों के लिए। तो पहला है inference for one self. When the human himself makes an inference for the attainment of personal knowledge, then that inference is called inference for oneself. तो अगर कोई अपने लिए अनुमान करता है तो उसे स्वार्थानुमान कहते हैं। It is not required to present the judgment in an orderly manner since it is personal to the member. क्योंकि ये अपने लिए तो हमें ऐसा नहीं है कि कोई आर्ग्यूमेंट देना है, कि हमें प्रूफ करना है कोई चीज़, ये सिर्फ हमारे लिए है। पहाड़ पर धुएं को देखकर यह अनुमान किया जाता है कि वहाँ पर आग है, बस ये हमने अपने लिए कि वहाँ पर आग है, हमें किसी को कोई तर्क नहीं देना। सेकंड इज परार्थानुमान। परार्थानुमान is done for the sake for others, ये दूसरों के लिए किया जाता है। When we take the help of inference to remove the doubts of others, then that inference is called परार्थानुमान। तो दूसरों का, अ, शंका दूर करने के लिए जो अनुमान किया जाता है उसे परार्थानुमान कहते हैं। And five sentence are needed for the परार्थानुमान। जो अभी हमने पांच, अ, पंचावयव पढ़े हैं, फाइव मेंबर्स लॉजिज्म, ये परा इस अनुमान के लिए ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम किसी दूसरे को कोई नॉलेज दे रहे हैं, कुछ प्रूफ कर रहे हैं, इसलिए हमें, अ, लॉजिक भी देना है, एग्जाम्पल भी देना है, और फिर हमें अपनी बात को सही तरीके से बताना है। So this is so because the correct order of judgement helps an individual to make understand other. क्योंकि अगर आप बिल्कुल सही रीजनिंग देंगे तो दूसरों को समझने में आसानी होती है। So the Pararthanuman is published in five sequential sentence. These sentence are called avyav. And this, uh, there are five component of Pararthanuman or five sentence, so it is called Panchavyav. इसलिए इसको पंचावयव बोलते हैं।
अब ये तो हो गया था प्रयोजन की दृष्टि से, यानी पर्पस। अब देखिए दूसरी दृष्टि, अकॉर्डिंग टू ओल्ड न्याय, प्राचीन है, ये आपको पता होगा, मैंने न्याय की इंट्रोडक्शन में बताया होगा कि न्याय को दो भागों में डिवाइड किया गया है, ओल्ड एंड न्यू, जैसे प्राचीन और नव्य न्याय, ठीक है, प्राचीन और नव्य न्याय। तो जो प्राचीन न्याय है, the three types of inference are considered according to old Nyaya, और वो क्या है? पूर्ववत, पूर्ववत, second is Sheshavata and third is Samanyatodrishta, सामान्यतः दृष्ट। ये तीन है। अब ये क्या है? फर्स्ट इज पूर्ववत inference. तो पूर्ववत अनुमान, inferring an unperceived effect from a perceived cause, यानी यहाँ पे हम क्या करते हैं, ज्ञात कारण, यानी जो हमें पता है नोन कॉज, ज्ञात कारण, ठीक है, के आधार पर अज्ञात कार्य, यानी जो हमें नहीं पता, इसका अनुमान लगाते हैं। Purvat inference is called that inference in which unknown effect is inferred on the basis of known cause. For example, inferring the rain by looking at the cloud in the sky. A cloud in the sky that is known, uh, that is known cause, and rain, inference, uh, inferencing the rain, ठीक है, ये क्या है? अननोन इफेक्ट, हो नहीं रही, हम सिर्फ क्या कर रहे हैं, इन्फर कर रहे हैं। तो आकाश में बादलों को देखकर वर्षा का अनुमान करना, ये है पूर्ववत अनुमान, क्योंकि हम इसे पहले अनुमान कर रहे हैं, ठीक है। अब है शेषवत दूसरा। तो शेषवत क्या है? Inferring an unperceived cause from a perceived effect. ये पूर्ववत का अपोजिट है। यहाँ पर क्या होता है, हम कोई चीज, ये वह अनुमान है जिसमें ज्ञात कार्य, ज्ञात कार्य यानी नोन, ज्ञात कार्य के आधार पर अज्ञात कारण का अनुमान लगाते हैं। पहले वाले में हम कार्य का अनुमान लगा रहे थे, इसमें हम कारण का अनुमान लगाते हैं।
For example, seeing the water accumulating all around in the morning, inferencing the rain in the night is a Sheshavata inference. तो अगर हम मान लो सुबह उठकर रोड में या घर के चारों तरफ पानी भरा हुआ देखते हैं तो हम ये अनुमान लगाते हैं कि शायद रात को बारिश हुई होगी, है ना। तो हमने इफेक्ट को पहले देखा, परसीव किया कि पानी भरा हुआ था, तो कॉज का अनुमान हम बाद में लगा रहे हैं कि शायद बारिश हुई होगी, इसलिए इसको शेषवत कहा जाता है क्योंकि हम बाद में कारण का पता कर रहे हैं। Then third is Samanyatodrishta. ये क्या है? When inference is not based on causation but on uniformity of coexistence, this inference is different from above type of inference. क्योंकि ये कॉज एंड इफेक्ट रिलेशन पे बेस्ड नहीं है, ये बेस्ड है कोएग्जिस्टेंस के प्रिंसिपल। कोएग्जिस्टेंस कैसे? For example, if two object are seen together then it is normal to infer the other by looking one. मान लो दो चीज़ें आपको हमेशा साथ साथ दिखती हैं और अगर उसमें से कभी एक दिखती है तो आप दूसरे का अनुमान लगा लेते हैं। For example, if two person Ram and Mohan are constantly found together, then it is normal to guess about Mohan after seeing Ram. ठीक है ना? तो इस तरह से ये होता है सामान्य दृष्टि। Now according to Navya Nyayikas there are three type of inference. अभी हमने जो पढ़े वो थे प्राचीन न्याय के अकॉर्डिंग, अब है नव्य न्याय का, न्यू न्याय का। तो इनके भी अकॉर्डिंग तीन है, Kevalanvayi, Keval-Vyatireki, Anvaya-Vyatireki. ठीक है, तो पहला है Kevalanvayi. ये टर्म्स आपको थोड़ी सी हो सकता है डिफिकल्ट लगे। केवल इसको आ, आ, मैं आपको बताऊं कि थोड़ा सा अगर आप समझेंगे तो ये याद हो जाएंगी टर्म्स। सम, आपको समझने की ज़रूरत है यहाँ पे अन्वय। अन्वय का मतलब क्या होता है? अन्वय मीन्स कंपेनियनशिप, यानी साहचर्य, ठीक है, साथ। So when the Vyapti is established by affirmative example, then inference is called un, uh, Kevalanvayi. जहाँ पर हम अफर्मेटिव एग्जाम्पल, अफर्मेटिव सेंटेंस या पॉजिटिव सेंटेंस यूज करते हैं, वहाँ पर Kevalanvayi inference होता है। ठीक है, अब कैसे ये मैं आपको बताती हूँ। All knowable substance are nameable. Pot is one knowable substance, hence pot is nameable. यानी सभी जानने वाले वस्तुएं नामधारी हैं, घड़ा एक जानने वाली वस्तु है, इसलिए घड़ा एक नामधारी है, यानी उसका एक नाम है। तो इसमें हमने सारे सेंटेंस क्या अफर्मेटिव यूज किए हैं ना, इसलिए ये एक ऐसा inference है, ये अफर्मेटिव को ध्यान में रखते हुए बताया गया है कि ये Kevalanvayi है। अन्वय का मतलब जैसे मैंने क्या बताया था कि सहचर, कि जितनी भी नोबल चीज़ें हैं वो नेमेबल हैं, इन दोनों में क्या है, एक एक रिलेशन है। तो अगर पॉट नोएबल है तो पॉट नेमेबल भी है, ठीक है ना, ये साथ साथ चल रहे हैं, ये अन्वय है, ये एक अन्वय रिलेशन है। अब देखो Keval-Vyatireki, दूसरा है Keval-Vyatireki. अब व्यतिरेकी क्या है, व्यतिरेकी को समझते हैं। The inference in which the establishment of Vyapti is possible through negative example, that inference is called Keval-Vyatireki. वो केवल Kevalanvayi था, यानी उसमें केवल अन्वय था, वो सिर्फ पॉजिटिव फॉर्म में प्रेजेंट होता है। ये Keval-Vyatireki है। तो व्यतिरेकी का मतलब जहां नेगेटिवली हम uh, कुछ स्टैब्लिश कर रहे हैं। For example, all soulless things are consciousless. यहाँ पे हमने क्या किया, लेस यानी वो चीज नहीं है, उस पर एग्जिस्ट नहीं कर रही, ये नेगेटिव है। So all living beings are conscious, therefore all living beings are soulful. तो हमारा जो पहला प्रतिज्ञा था जो, वो क्या था, वो रहित यानी नेगेटिव सेंस में हो गया, इसलिए ये व्यतिरेकी है, ठीक है। अब देखिए थर्ड is Anvay व्यतिरेकी, या कि यहाँ पे ये term क्लियर है, अन्वय यानी अफर्मेशन भी है एंड व्यतिरेकी मतलब नेगेशन भी है। ये आप समझ लेंगे तो आपको जल्दी क्लियरिफिकेशन हो जाएगा। अफर्मेशन भी है एंड निगेशन भी है। अब इन दोनों को मर्ज कीजिए। The inference in which the Vyapti is established by both the method of Anvay and Vyatireki, that inference is called Anvay Vyatireki. अब देखो दो example, all smoky objects are fiery, or we can say all smokeful objects are fireful. The mountain is smoky, so mountain is fiery. Uh, second example, all fireless substance were, uh, are sorry are smokeless. Uh, the mountain is smokeful, therefore the mountain is fireful. ठीक है ना। अब आप देखो दोनों में कंक्लूजन तो सेम ही निकल रहा है, लेकिन एक को हम पॉजिटिवली डिफाइन कर रहे हैं, एक को हम नेगेटिवली डिफाइन कर रहे हैं। तो इस तरह से ये दोनों का कोलैबोरेशन है। तो इस तरह से ये हम मैंने inference के आपको प्रकार बताए हैं जो लोगों को बड़े कॉम्प्लिकेटेड लगते हैं, लेकिन अगर आप इसको समझेंगे सही से तो आपको ये बहुत जल्दी क्लियर हो जाएंगे। और ये पूरा inference का एक्सप्लेनेशन था। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी शब्द प्रमाण। Thank you so much.